नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि सीपीआरआई या बात की जाए तो सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से भर्ती निकाली गई है और इसमें फ्रेंड डिप्लोमा आईटीआई सभी के लिए भर्ती निकाली गई है। तो कौन-कौन से बच्चे इसमें फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे जो आईटीआई के हैं या डिप्लोमा के हैं, मैं इस वीडियो में सारा कुछ डिस्कस करने वाला हूं। आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके और इसमें फ़ीस पेमेंट क्या होगी, Syllabus क्या होगा, एग्जाम कब तक होगा और इसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा कि नहीं होगा या डायरेक्ट आपका ज्वाइनिंग होगा रिटन टेस्ट के बाद, सारा कुछ मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। और एग्जाम आपका कब होगा सारा कुछ मैं बताऊंगा। बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा ताकि सारी जानकारी मिल सके। और फ्रेंड अगर आप लोग यूपीपीसीएल या फिर बिहार स्टेट पावर होल्डिंग या एएलपी किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग के लिए हमारे चैनल पे Syllabus के अकॉर्डिंग सारा कुछ जो है क्लासेस स्टार्ट की गई हैं। आप लोग नीचे जाके वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। या फ्रेंड अगर हैंड नोट्स चाहते हैं इलेक्ट्रीशियन की तो नीचे लिंक दिया गया है, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको 300 प्लस पेजेस उसमें दिए गए हैं जो सभी चीज़ों को इंक्लूड किया गया है। तो फ्रेंड ये जो भर्ती निकाली गई है, इसके पहले ये भर्ती आपकी आई थी लेकिन किसी कारणवश इसको कैंसिल कर दिया गया था। तो यहाँ पे फिर से भर्ती निकाली गई है और ये भर्ती फ्रेंड सेंट्रल लेवल पे है, ये आपको ध्यान देना है। तो सबसे पहले जो हमारे डिप्लोमा के बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पे ध्यान देना है। जो इंजीनियरिंग ऑफिसर ग्रेड वन की रहेगी वो टोटल चालीस पोस्टें हैं और यहाँ पे साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए चार सीटें दी गई हैं। फिर यहाँ पे इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए तेरह सीटें दी गई हैं। अब बात की जाए टेक्नीशियन ग्रेड वन, इनके लिए चौदह चौबीस सीटें दी गई हैं, ट्वेंटी फोर सीटें। और असिस्टेंट ग्रेड टू इनके लिए यहाँ पे अट्ठारह सीटों को दिया गया है। तो फ्रेंड यहाँ पे सारा कुछ हम बात करेंगे कि कौन-कौन से बच्चे इसमें एलिजिबल हैं, कौन-कौन से बच्चे फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे, सारा कुछ हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पे एज लिमिट आपकी तीस ईयर्स रहने वाली है। जो यहाँ पे इंजीनियरिंग के लेवल पे जो डिग्री बात की जाए तो इंजीनियरिंग दिया गया है, जैसे हमारा फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री जो दिया गया है, तो इनके लिए यहाँ पे जो है एज लिमिट रखा गया है, आप देख सकते हैं। और वैलिड इसमें जो है गेट स्कोर सारा कुछ मेंशन किया गया है। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं जो यहाँ पे ब्रांचेस दी गई हैं, जैसे कि फ्रेंड यहाँ पे बताया गया कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल जो है इनके लिए यहाँ पे बाईस सीटें रखी गई हैं। और यहाँ पे कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए पाँच सीटें रखी गई हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए नौ सीटें रखी गई हैं, सिविल इंजीनियरिंग के लिए जो है चार सीटें, टोटल यहाँ पे चालीस सीटें दी गई हैं। उसके बाद यहाँ पे साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए यहाँ पे टोटल चार सीटें दी गई हैं, जो एक्सपीरियंस भी पाँच ईयर्स का मांगा गया है। यहाँ पे फर्स्ट क्लास जो है बीएससी इन केमिस्ट्री होना चाहिए। तो यहाँ पे सारा कुछ इन्होंने मेंशन किया है। और एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पे पैंतीस ईयर्स दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे बात की जाए आपके सामने असिस्टेंट जो इंजीनियरिंग के रूप में रहेगा, इनका फर्स्ट क्लास तीन ईयर डिप्लोमा, उसके बाद पाँच ईयर्स एक्सपीरियंस होगा। सारा कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल के लिए चार सीटें दी गई हैं, सिविल के लिए चार सीटें, सॉरी इलेक्ट्रिकल के लिए छः सीटें, सिविल के लिए चार और मैकेनिकल के लिए तीन सीटें दी गई हैं जो असिस्टेंट के रूप में रखे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे बात की जाए फ्रेंड तो आप देख सकते हैं टेक्नीशियन ग्रेड वन जो ITI trade certificate in electrical, मतलब कहने का ये है कि यहाँ पे इलेक्ट्रिकल बोला गया है, जो इलेक्ट्रीशियन के बच्चे एलिजिबल हैं इनके लिए अट्ठाईस सीटें यहाँ पे दी गई हैं। उसके बाद असिस्टेंट ग्रेड के लिए जो है ग्रेड टू के लिए first class BA, BSc, BCom, BBA, BBM, BCA जो भी आपके पास इससे रिलेटेड हो वो आप फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एज लिमिट आपका जो काउंट किया जाएगा वो चौदह चार दो हज़ार तेईस से जो है आपका इंक्लूड किया जाएगा। और बात की जाए तो पे इसके लिए यहाँ पे जो है ऑफिसर ग्रेड के लिए चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक रहेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार तक रहेगा। इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपया रहने वाला है। उसके बाद टेक्नीशियन ग्रेड वन के लिए जो है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक रहने वाला है। फिर असिस्टेंट ग्रेड टू के लिए जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपया रहने वाला है। और यहाँ पे फ्रेंड आपको ध्यान ये देना है कि यहाँ पे सिलेक्शन जो आपका रहेगा वो सीबीटी बेस पे रहेगा, आपको ध्यान देना है। यहाँ पे सारा कुछ इन्होंने मेंशन किया है। तो ये तो फ्रेंड सारी अपडेट जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं।